कि अलो फ्रेंड्स वेलकम तू माई चैनल पिया समेस आज मैं आपको बताऊंगी आज मैं आपको बताऊंगी कि गर्मियों में सरक दही के सेवन से आप अपने मोटापे को ही कम नहीं कर सकते बाद अपनी स्किन को और हेर पॉल्प की प्रॉब्लम को भी खतम कर सकते हैं साथ ह कि यह हाई बीपी के पेशेंट के लिए भी बहुत अच्छा होता है गर्मियों के टाइम में इससे आपका कॉलेस्ट्रॉल भी कंट्रोल में रहता है क्यों क्योंकि दही में मैगनीशियम पोटेशियम विटमिन B12 विटमिन B2 साथ में कैल्शियम और विटमिन C जैसे पोश करने के लिए आप क्या करेंगे कि तामे के लोटे में आप दही को रात भर रख देंगे और फिर सवेरे उठके नहाने से करीब करीब आदे घंटे पहले आप उस दही को अपने सर में अच्छे से मसाज करेंगे तो इससे क्या होगा कि आपकी हेर पॉल की प्रॉब्लम आप दूसरी चीज में आपको अताओंगी कि दही में विटमिन सी होने की वज़े से ये हमारे स्किन को ग्लोइंग बना देता है जब आप दही से फेशिल करते हैं ही के अंदर जो विटमिन सी होता है उससे हमारे चेहरे पर ग्लो आता है तीसरी चीज ये हमारे हड्यों को भी दही की वज़े से हाई बीपी के पेशेंट का जो बीपी होता है वो कंट्रोल में होता है दूसरी चीज जो इसकी वज़े से हमारा जो कॉलेस्टरॉल है वो लेवल में रहता है राइबो प्लेबिन एक ऐसा पोशकतत होता है जो हमारी पाचन क्रिया को सही से काम करने के लिए मदद करता है इसे हमारा मेटाबॉलिजम भी सही रहता है और हमारा अपने आप ही कम हो जाता है लेकिन एक चीज का ध्यान दखिए कि आप दही में कभी भी चीनी मिलाकर नहीं लीजिए क्योंकि जब चीनी को बनाते हैं तो इसकी जो चीनी बनाने की प्रोसेस है उसमें बहु पायदा करती है तो आप क्या कर सकते हैं दही में जीरे का पाउडर मिलाईए क्योंकि जीरे में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रोपर्टी पाई जाती है जिसकी मेटाबॉलिम को बढ़ाती है और हमारे पैट को कम करती है तो इसी से ही हमारा जो पैट है वो गर्मियों में कम हो बढ़ने लगता है और हमारा जो मोटापा होता है जो बेले पैट होता है जो हमारे पेट के चारो तरफ चर्वी जमी होई होती है वो बड़ी ही आसानी से पिखल जाती है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज इसे शेर कीजिए लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें